आज के वीडियो में मैं आपके समक्ष लेके आई हूँ अगाथा क्रिस्टी सिरीज की अगली कहानी डेथ ओन दा नाइल तो सुनते हैं इस बहतेरी नॉविल का हिंदी एक्स्प्रेनेशन मेरी यानि गरिमा की आवास में कहानी की शुरुवात होती है जब हम देखते हैं लिनिट नाम की एक 20 वर्ष की बेहत खुबसूरत और अमीर लड़की जिसके पास दिमाग दी है यानि Beauty with Brains एक बहुत बड़ा सा घर खरीती है और उसे किस तरह से वो रिनवेट करा रही है जो भी उसे देखता है उसे जलन र वाली है उसकी सहेलियां जो हैं चहरे पे तो सामने से उससे बहुत प्यार दिखाती है लेकिन पीछे सब उससे जलन रखती है लेनिट बेपरवा टाइप की लड़की है उसके ड्रेसिंग टेबल पर हम देखते हैं बेश कीमती एक 50,000 डॉलर का मोतियों का हार यूं ही पड लेनिट के पास महगी गाडियां है लेकिन लिनिट को कहीं न कहीं एक बास सता रही है क्योंकि जिस लॉट से उसकी शादी करने की अफवाह पहली है और शायद लिनिट उससे शादी कर भी लेगी वो लॉट हैसियत में उससे काफी बड़ा है लिनिट को लगता है कि जिस त नहीं करेगी और इसी तरह से लिनेट सिर्फ एक क्वीन बनके रह जाएगी और उसकी अपनी पहचान खत्म हो जाएगी वहीं हम देखते हैं लिनेट की एक बहुत जिगरी दोस्त है जिसका नाम चैकलिन है जिसे वह प्यार से जैकी पुकारती है जैकी जो है वह थोड़ी गर लेकिन एक छोटी सी प्रॉब्लम है सैमन की नौकरी चूट गई है और इस समय वो बेरोजगार है जैकलिन कहती है लिनेट से कि क्या वो स्टेट एजेंट के रूप में सैमन को न्युक्त कर सकती है लिनेट कहती है ठीक है वो इस बारे में सोचेगी वहीं पर एक होटल में बहुत बहतरीन डान्स करती है चैकलिन अपने मंगेतर सैमन के साथ वो बहुत खुश है जो कि शायद लेनेट उसे नौकरी दे देगी तब फिर इनकी शादी में कोई वेवधान नहीं है ये खुब सूरत अपैशनेट डान्स जो है वहाँ पर बैच्छे हमारे हलक्यूर प इतना ही रोना पड़ता है यही बात पॉयरो के मन में भी आती है वो कहते हैं ये लड़की इतना खुश है इतनी खुश है कि मुझे इसे देख के डर लग रहा है कि कहीं इसकी खुशी ना चिंच जाए हाला कि वो उस सक्स को नहीं देख पाते सैमन डॉयल का चहरा नहीं द बात कर रहे हैं अपने दोश्स से कि चुटियों में उनका मन है कि नील नदी के ऊपर नाइल रिवर के ऊपर वो लोग एक शिप से ऐजिप्ट जाएंगे अब ये ऐजिप्ट जाने का प्रोग्राम सिर्फ पोईरो का ही नहीं है, कई लोग खाना चाहरा रहे हैं और हम कहानी म कुछ महिनों के बाद लिनिट और जैकलिंग का जो मंगेथर था साइमन डॉयल दोनों ने शादी कर ली है और उनकी शादी की चर्चा हर अकबार में है लॉर्ट जब ये बात सुन रहा है तो वो बहुत नाराज है क्योंकि वो लिनिट से शादी करना चाहता था लिनिट जो की एक अकलमंद लड़की है उसने अपने लिए अपने हिसाब से सही चुनाओ चुना हाला कि उसने अपने दोस्चैकी के बारे में एक बार भी नहीं सोचा कि उसका क्या होगा लिनेट अपने पती साइमन डॉल के साथ हनीमून पर जाती है एजिप्ट उसी शिप पे सवार होकर जिस पे हमारे हाक्यूल पॉयरो जाने वाले हैं और भी लोग जो जा रहे हैं उस शिप पे वो लोग भी बहुत इंट्रेस्टिंग लोग हैं एक गरीब सा लड़का है टिम एलर्टन ना जाने क्यों वो इस शिप पे जरूर जाना चाता है उसकी माँ पूछती है कि हाखिर हम लोग इतने पैसे कहां से लाएंगे उस ट्रिप के तो टिम कहता है कि मेरे पास कुछ शेयर्स हैं और शेयर मार्केट बहुत उचली है समय बहुत हाई गई है तो मैं अच्छे से पैसे अरेंज कर सकता हूँ लेकिन हम कहानी में आगे जानेंगे कि टिम एलर्टन आखिर उस शिप पर क्यों गया था मिस आटन बर्न करके एक लेडी है जो नौविस लिखती है लेकिन उनके नौविल बहुत अच्छी सेल आउट नहीं होती है उन्हें लगता है कि इस शिप पे उन्हें तरह तरह के अमीर लोग मिलेंगे और उन्हें इंस्पिरेशन मिलेगी अपनी नौविल लिखने के ये भी हमें कहानी में आगे मालूम पड़ेगा शिप पर और भी बहुत से लोग गया हैं जिनके बारे में हम कहानी की बीच में डिसकस करते रहेंगे अब लेनेट जो इतनी अमीर थी तो वो अकेले तो गई नहीं थी शिप पे अपने पती के साथ साथ में उसकी जो मेट थ वो भी गई थी और साथ ही उसके फाइनन्स की जो देख भाल करता था पेनिंग्टन वो भी साथ गया था लेनेट ने अभी अभी शादी की है और वो बहुत खुशी-खुशी अपने हनीमून पर जा रही है लेकिन उसे खुशी के दिन बहुत लंबे नहीं थे जो कि जिस उसे वो जा रही है वहाँ पर जैकलिन् यानि की जैकी भी सफर कर रही है लेने टूसे देखके हरबढा चाती है उसके मन में गिल्ट है कि उसने जैकी के साथ बुरा कि लिया है जैकी भी लेनेट को और अपने पूर्मंगेतर साइमंट डॉ Gayle को गूर रही है और अकसर ची जैकी के सर पे खून सवार है मौका पाते ही वा लिनेट को मार सकती है जब लिनेट जानती है कि पॉयरो भी शिप पर है तो वो पॉयरो से मिलती है साथ ने साइमन डॉयल भी मिलता है और दोनों बताते हैं अपनी परिशानी कहती है लिनेट पॉयरो से कि वो जितनी भी चाहे फीस ले लें लेकिन किसी तरह जैकी को परस्वेट करें कि वो ये सफर पर ना जाए और अभी भी शिप तो स्टार्ट नहीं हुई है वो यहां से वापस लोट जाए पाइरो कहते हैं कि वो पैसे नहीं लेंगे लेकिन हाँ वो पस्वेट करने की कोशिश करेंगे जैकी को पाइरो जैकी से मिलते हैं उसे बहुत समझाते हैं कि अगर वो बदला लेने के बारे में सोचीगी तो उसकी जिंदगी भी तबाह बरबाद हो जाएगी लेकिन जैकी उनकी एक नहीं सुन्दी वह फिर से वो पिस्टल दिखाती है पाइरो को कहती है कि मौका मिलते ही वो लेनेट को मार देगी शिप पे इतनी भी लड़किया हैं कहीं न कहीं लेनेट से वो सब जलन रखती है सब को लगता है कि Lynette के पास तो सब कुछ है खुबसूरती है, पैसा है, प्यार करने वाला पती भी है और वह बेहत अकल मनती है Pennington जो उसका Finance के देखभार करता है वो भी Lynette का बहुत जादा कायल है जो कि उसको भी लगता है कि Lynette इतनी स्मार्ट है कि एक भी पेपर वो बिना पढ़े कभी साइन नहीं करती चाहे कितनी भी लेट हो रही हो उसके विपरी Simon Doyle जो उसका पती वो बिलकुल बेपरवा है अगर कभी Lynette का जो बिजनस है साइमन को समालना पड़ गया तो वो साइमन उसका बिजनस मटिया मेट कर देगा वो बिलकुल भी अकल नहीं रखता उसमें बच्चों वाली अकल है वो सीरियस नहीं है लाइफ के प्रती आगे के सफर में ये सारे एक खंडहर देखने जाते हैं इसमें लिनेट भी थी साइमन डॉयल भी था पॉयरो भी वहीं पर उस खंडहर के अंदर था तभी बहुत जोरो की आवाज आती है अगर साइमन ने सही टाइम पे लिनेट को एक और ना घसीटा होता तो एक बहुत बड़ा सा पत्थर लिनेट की उपर गिर जाता और वहीं लिनेट की मौत हो जाती लिनेट जोर जोर से चीखें लगती है कि इसके पीछे जरूर जैकलिन का हाथ है लेकिन तब ही जब पॉयरो अंदर से आता है तो देखता है कि जैकलिन तो अभी अभी स्टीमर से उतर रही है और उसका हाथ कैसे हो सकता है वो तो वहां मौजूदी नहीं थी लेकिन लिनेट को कोई नहीं समझा सकता वो किसी भी कीमत पे आगे का सफर इस शिप से नहीं तै करेगी और कारनक नाम के एक दूसरी शिप जो है उसके उपर इन लोग सफर तै करेंगे लेकिन ये बाद सबसे छुपाई जाएगी वो जूट बोलती है कि जिस जगह इन लोग खंड़हर होमने आये थे लेकिन जब इन लोग कारनक पे जाते हैं तो आश्चर जनक रूप से वहाँ पर जैकी भी होती है और जोर जोर से हसने लगती है लिनेट को देखके और कहती है कि अब तुम में से पीछा कैसे छुड़ाओगी मैं तो हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगी एक राद जब लिनेट सोने चली जाती है अपने रूम में तो जैकी उस राद बहुत परिशान होती वो काउचेरिया में बैठ जाती है और ड्रिंक करने लगती है उसके साथ कॉर्नीलिया नाम की एक लड़की भी बैठी थी जो सहयात्री थी उसकी कॉलीनिया बार बार अपने रूम में जाना चाहरी है लेकिन जैकी उसका हाथ पकड़के उसे बार बार बैठा रही है कहरी है आद मैं बहुत परिशान हूं मैं अपने दिल की बात कहना चाहती है और ड्रिंक करती जा रही है लगातार साइमन डॉयल भी कुछ दूरी पे बैठा है उसे बार बार जैकी तीखी निगाओं से देख रही है उसे बहुत गुसा आ रहा है साइमन पे वो कह रही है कि मेरी दोस्त लिनेट तो बेवफा निकली उसने तो मुझे धोका दिया लेकिन साइमन तुमने क्या किया या कहते कहते जैकी जो थी वो बहुत हाइपर हो जाती है और वो पिस्टिल निकाल लेती है और साइमन के ओपर गोली चला देती है जैसी गोली चलती है कॉरलीनिया तेजी से भागती है हेल्प मांगने के लिए और जैकी बहुत घबड़ा जाती कहती, मैं ऐसा करना नहीं चाती थी और वहीं सोफे के नीचे वो बंदू को फिक देती है और जोर से वहां से भाग जाती है एक रुमाल पैर पे रखके साइमन खून डोकने का प्रयास कर रहा है गोली उसके घुटनों पे लगी है थोड़ी देर बात कॉलीनिया जो है वापस आती है देखती है साइमन जो है वो घुटनों पे रखा हुआ है खून बहरा है उसके घुटने से तो कहता है साइमन की पहले जाके तुम जैकी को देखो उनका वो जैसे बहुत अमीर जो लेडीज थी उनकी हल्प करती थी तो मिस बोवर्स जो थी वो एक इंजेक्शन लगा देती है जैकी को नींद का इंजेक्शन होता है जिससे उसे अराम मिले और वो सो जाए उधर मिस्टर बेसनर की क्लिनिक में ले जाया जाता है साइमन डॉ को जिससे उसका इलाज हो सके उसके घुटने में जो गोली लगी थी उसके वज़े से उसके घुटने की हड़ी में फ्रैक्चर हो गया है और काफी खून भी बहरा है जॉक्टर बेसनर जल्दी जल्दी उसकी मरहम पट्टी करने लगते हैं इनी सब अफरा तफरी के बीच सुबह हमें मालूम पड़ता है कि लिनेट का रात में ही खून हो चुका है पॉइंट ब्लैंक से किसी ने उसे शूट कर दिया है और साथ ही उसके कमरे में जो बहु मूली मोतियों को हार था वही हार जो उसके ड्रेसिंग टेबल पे लापर वाही से पढ़ा था जो एक दिन के पास पिस्टल भी थी और वो बहुत बार कह चुकी थी कि वह किसी भी कीमत पे लिनेट को मार के ही दम लेगी लेकिन बताती है वो नर्स जो थी मिस बोवस कि उन्होंने तो उसे भी होशी का इंजेक्शन लगा दिया था रात नहीं जैकी को वो पूरी रात जैकी के कमरे म था पूरी रात तो फिर आखिल लिनेट को किसने मारा दिवार पर खून से जे लिखा हुआ था जे यानि जैकलिन की तरफ ही इशारा कर रहा था लेकिन जैकलिन तो पूरी रात उनर्स के देखरेक में थी फिर वो खून कैसे कर सकती थी पौयरों बहुत परिशान हो जाते ह कि ये वो किस तरह से गुत्थी सुलजाएं वो गुत्थी सुलजा पाते इसके पहले ही अगले दिन एक और खुन हो जाता है ये खुन होता है लिनेट की जो मेट थी लौजी उसका उसके हाथों में नोटों का एक बंडल था और सीडियों के पास वो मृत मिली थी उसके गले क पीछे एक नुकीली छूरी यासे मेडिकल इंस्ट्रुमेंट होता है जो ऑपरेशन में यूस किया जाता है वो उसके पीछे गले में किसी ने घोपके उसको मार डाला था अब पॉयरों को ये शक होता है कि जरूर लूजी जो थी उसको मालूम था कि मडर किस ने किया है और उससे छुटका रहा पाई जो कि वो उसको लंबे समय तक ब्लैक मेल करके उससे पैसे ले सकती थी इसी शिप पे कोरनोनल रेस नाम का एक शक्त भी ट्रैवल कर रहा है जो पॉयरों को बहुत अच्छे से जानता है वह पॉयरों को अगा करता है कि उन लोग को खबर मिली है क इस शिप पे एक सीरियल किलर भी ट्रैवल कर रहा है जो पॉलिटिकल बैक्राउंड से है उसको भेजा गया है खास करके शिप पे इसका इन्वेस्टिगेशन करने के लिए पॉयरों अब बहुत परिशान हो जाते उन्हें लगता है कहीं ये सीरियल किलिंग का ही मामला तो नहीं कि कोई सीरियल किलर है और एक के बाद एक वो खून कर रहा है यहीं पे पायरों को एक विचित टेलिग्राम के बारे में मालूम पड़ता है जो गलती से लिनेट ने रिसीव कर लिया था जब लिनेट जिन्दा थी दर असल वो टेगरगाम तो सिगमोर रिचिती नाम क एक आदनी का था लेकिन क्योंकि उसका नाम इटालियन में लिखा था इसे लगता है लिनेट को कि वो रिचिती की जगा रिजवे लिखा वा जो कि लिनेट का पूरा नाम लिनेट रिजवे था उसने गलती से वो टेलिग्राम खोल दिया था अब उस टेलिग्राम में क्या लिखा था ये उसके हस्बन ने भी यानि साइमन डॉयल ने भी देख लिया था लेकिन उसी समय सिगमो और रिकिट्री वहाँ पर आ गये थे और वो बहुत गुसा है थे लिनेट के उपर कि क्यों उसने ठीक से नाम नहीं पड़ा और उनके नाम का टेलिग्राम खोल दिया एडमिट होना चाहिए लेकिन क्योंकि लगातार इन लुक शिप से मूव कर रहे हैं लैंड अभी बहुत दूर है सिलिए उसका इलाज अभी डॉक्टर बेसनर ही कर रहे हैं साइमन डॉय से पूछते हैं पायरो की आखर उस चेलिग्राम में क्या लिखा था जो गलती से लि आती है मिस्स ओटन बर्न वही लेकिका है जो आई है शिप पे कि शायद उन्हें कोई टॉपिक मिल जाए रोजलीन की मॉम अब यहां पर हम एक चीज और मालूम पड़ती है कि रोजलीन हमेशा दुखी क्यों रहती थी हमेशा परिशान क्यों रहती थी और लिनिट को देख अची नहीं बिकरे थी इसलिए वो भी बहुत टेंशन में रहती थी और इसलिए वो शराब पीनी की आदी हो गई थी इतनी जादा वो शराब पीने लगी थी कि रोजलीन उससे बहुत परिशान हो गई थी इसलिए वो इतनी टेंशन में रहती थी और अक्सर वा उनकी शरा अंदाज में बताती है कि अब मैं आप लोग को बताने जा रही हूं असली कातिल का नाम इतना ही बोलती है तबी तेजी से साइमन डॉल कहता है कि हाँ हाँ बताइए मुझे तुरन जानना है कि मेरी प्यारे लिंट का खून किस ने किया सब कुछ सॉल्व होने ही वाला था नहीं दिखता हाला कि एक बंदूख दूर फेकी वी उन्हें जरूर मिलती है जब उस गन को उठाते हैं तो उनको याद आता है कि ये गन तो मिस्टर पैनिंग्टन की थी मिस्टर पैनिंग्टन यानि की जो सारा फाइनस देखते थे लिनिट का भागते हैं वो नीचे और उन्हें वहीं पर बैठे वोई मिस्टर पनिंग्टन मिल जाते हैं। वो कहते हैं कि तुमने अभी अभी एक कतल किया और इतनी आसानी से तुम यहां आके बैठ गये हो। पनिंग्टन कहता है कि नहीं उसे नहीं पता उसकी बंदूक उपर कैसे चलीगी कैसे। मिसिस ओर्टन बन का खून हुआ वो तो नीचे ही बैठा था और कागसों को पढ़ रहा था। तब कहते हैं पायरो की जिस दिन वो खंडहर में घूमने कहते हैं जब एक बड़ा सा पत्थर लिनिट के उपर गिरा था तब उन्हें पूरा शक है कि वो पत्थर पनिंग्टन नहीं उनके उपर गिराया था। और लिनिट जो थी वो बहुत जादा होशियार थी बहुत टाइट थी अपने पैसे को बहुत सम्हाल के रखती थी इसलिए कभी उससे एक रुपिया भी बेमानी से पनिंग्टन निकाल नहीं सकता था। जिससे उसकी financial crisis दूर हो जाएगी। लेकिन वो फिर मिस्टर पायरो से कहता है कि उसे नहीं पता उसकी बंदूग कैसे चली गई उपर और मिस्स ओर्टन बन मर गई और लिनिट या लूजी के कतल में भी उसका कोई हाथ नहीं है। इधर पायरो छाइन बीन करवाते हैं तो नील नदी के तलहटी में ही उन्हें वा पिस्टिल मिल जाती है जिससे लिनिट का खून किया गया था। वा पिस्टिल एक सिल्प के स्कार्फ में लपेटी गई थी और फिर एक सस्ते से रुमाल के अंदर लपेटी रखी थी। समझ में नहीं आता मिस्टर पायरो को कि इस तरह से या गण इतनी लपेट के क्यों फिकी गई थी और वो जो सफेद रंग का हैंकी था सस्ता सा रुमाल जिसमें वा गण लपेटी गई थी उसमें पिंग कलर का धाग था वा खून नहीं था समझ में नहीं आता है पायरो को क आखिर ये पीपिंग कलर के धबे किस चीज़ के हैं खेर हम लोगी कहाने आगे बढ़ती है और अचानक से एक लिए दिन है मिस पोवर्स जो की नर्स हैं जिन्होंने उस रात जैकलिंग का ख्याल रखा था जो की मिस वैन की नर्स है मिस वैन जो बहुत ही अमीर महिला है जो ट्रैवल कर रही है वो शिप पर वो आती है और बताती है पायरो को कि उन्हें वो परल नेकलेस अपनी मालकिन के पास से मिला है क्योंकि उनकी जो मालकिन मिस वैन है ऐसे तो बहुत हमीर है लेकिन कलेप्टो मैनियक है यानि कि उन्हें चोरी करनी की आदत है और कई बार मिस बोवस ने उनके पास से चोरी का समान लेके उनके मालिकों को लटाया है लेकिन जब मिस बैन से पूछा जाता है तो वो कहती है कि उन्हों ने ये मोती का हार नहीं चुराया जैसे वो मोती का हार लेते हैं वाईरों अपने हाथ में वो कहते हैं कि ये डुप्लिकेट हार है किसे ने बहुती चलाकी से पहले ही असली हार बदल दिया है और चोर अभी असली पकड़ा नहीं गया साथ ही लिनेट के कमरे से उन्हें बहुत अजीब अजीब सी कुछ चीज़ें मिलती हैं जिसमें एक नेल पॉलिश की शीशी थी जिसके ओपर रोज लिखा था रोज यानि की वो पिंग कलर की नेल पॉलिश रही होगी लेकिन वो नेल पॉलिश बिलकुल खाली थी और सिर्फ से कि तुम्हें क्या लगता है तुमने अभी तक कुछ तो कुछ धारना बनाई होगी कि किस ने खून किया था और तब ही इन लोग को मालूम पड़ता है कि उस टेलिग्राम में आखिर क्या लिखा था वो टेलिग्राम जो उस दिन गलती से लिनेट ने खोल दिया था बाद आखिर ने मालूम पड़ता है साइमन डॉयल से कि उसमें क्या लिखा था साइमन बताता है पौईरो को कि उसमें कुछ खास नहीं खाली कुछ सबजियों के नाम लिखे थे जैसे पोटैटो बीड रोट यही सब तो ये बात जब बताता है पौईरो कॉलोनल रेस को तो वो इसका मतलब वो सीरियल किलर जो है शिप पे वो और कोई नहीं है वो मिस्टर रिचिटी ही है मिस्टर सिगमो रिचिटी तो वो कहते हैं ऐसा आप कैसे कह सकते हैं उसमें सबजियों के नाम थे कहते हैं नहीं नहीं ये एक कोट भाशा है पोटैटो मतलब की बॉम्स होते हैं बी टूट मनिप की हैंड क्रिनेट होता है और इसी तरह से कोड भाचे में जो सब्जियां लिखी थी इसका मतलब की बहुत सारा असलहा जो है वो छुपा के इस शिप पर वो ले जा रहे हैं तो होता है कि क्या फिर सिगमो और इचिटी जो हैं वही सीरियल किलर हैं पौइरो कहते हैं कि उन्हें तो पहले पूरा शक डॉक्टर बैसनर पे था जो कि डॉск्टर बैसनर जो थे उन्होंने ही उस दिन वो नहीं नींद का इंज्यक्षन लगाया था जैकी को और फिर लॉस्दी के गले पर जो घूप के मारा क्या था जो आज़ार था वो उन्हीं क अक्टर बेसनर वहाँ पे नहीं थे लेकिन बाद में कहते हैं बाइरो कि मैंने जब और जादा तहकिकात की और गहराई में सोचा तब मुझे मालूम पढ़ा कि आखे लिए माजरा किया है दर असल जैकी और साइमान का प्रेम कभी खत्म हुआ ही नहीं था वो लोग आज भी लिनेट ने अपने या नौकरी पे रखिया तब वो उसकी तरफ उसका जुगाओ बढ़ने लगा और साइमान ने ये बात बताई जैकी को कि लिनेट मुझे कहीं ना कहीं पसंद कर रही है पहले तो जैकी बहुत चिड़ गई लेकिन फिस साइमान ने एक प्लान बनाया उस उसके बाद वो अमीर हो जाएगा और जैकी से शादी कर लेगा फिर इलो की जिन्दगी बहुत आसान हो जाएगी लेकिन जैकी जानती थी कि इतना आसान नहीं है ये सब काम करना इसलिए प्लान में उसने साइमन का पूरा पूरा साथ दिया और इस शिप पर वो भी आ गई उस रात ये सब प्लान के तहट था जो शराब पी कर उसने कॉलीनिया को पास में बठाया था जैकी ने और रोरो के बाते कर रही थी फिर उसने नाटक किया साइमन डॉल के ओपर फायर करने का दर असल वो जो गोली थी वो सोफे में ही धसके रह गई थी जो बाद में मिलती है पॉयरो को साइमन ने क्या किया एक्टिंग की की गोली उसके पैर में लग गई है उसने वो रुमान लिया जिसमें उसने पहले ही वो नेल पेंट गिरा лिया था वही नेल पेंट इस पे रोज लिखा था जो खाली मिला था लिनेट के रूम से और उसने अपने गुटने पर रखा, सबको लगा किसे गटने से खुर्ण निकल रहा है और इसने कहा काल लिन्या से कि तुम भाग के पहले zurück में जाज़े जाओ, वो बहुत परिशान है लेकिन साइमन को गोली सही में लगी हुई थी डॉक्टर बिसनर कहते हैं और उसकी हड़ी जो थी वो फ्रैक्चर भी थी बताते हैं पायरो की इसी लिए उसने इस रुमाल के बाद वो सिल्क वाले हैंकी से बंदू को लपेटा की बाहर कहीं आवाज न जाए और खून के जो शूट कर लेता है घुटने पर और फिर आके लंगडाते हुए वहीं सोफे पे गिर जाता है जब तक और लिनिया लोटती है मीस उसको छोड़ के जैकी को डॉक्टर बिसनर के पास तब तक यहां सचमुच में सैमन अपने पैर में गोली मार चुका था और बंदूक कैसे कर सकता है तब कहते हैं पाइरो कि आपको अच्छे से याद होगा कि अगले दिन सैमन डॉयल जो था वो जैकलीन से मिलना चाता था केले में डॉक्टर बेसनर कहते हैं हाँ सैमन ने ये बात कही थी उससे तो बताते हैं कि जब सैमन जैकलीन से केले में मिलता है तो वो उसे उस दिन लिनिट के रूम से निकलते हुए देख लिया था जब वो कतल करके निकल रहा था और अब वो से ब्लैक मेल कर रही है जैकली ने सुनके घबडा जाती है वो पैसे देने जाती है लूजी को और पीछे डॉक्टर बिस्नर के ही क्लिनिक से उनका एक उजा लेती है और गले पे पीछे मार के उनका काम खत्म कर देती है लोजी का फिर मिसिस ओटन बंजब बताने जा रही थी कि मुझे पता है कातल कौन है तब अचानक से साइमन डॉल तेज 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 लाने लगता है कि बताओ कातल कौन है बताओ कातल कौन है जो सतर कर रहा था चैकलिन को जैकलिन फर्ड से पनिंग्टन वहीं पे जो बैठा था उसकी बंदूख वो जानती थी कहां रहती है वो बंदूख निकालती है और बाहर से आके शूट कर देती है और डॉक्टर मिस्स ओर्टन बन जो थी वो वहीं पर मर जाती है ये सारी बाते सब सुन रहे थे बाहर खड़ी होकर जैकलिन भी ये बात सुन रही थी वह अंदर आती है और कहती है मिस्टर पाइरो से कि मेरा खेल अब खत्म हो गया मैंने साथ देना चाहा था साइमन का और हम दोनों का अच्छी जिना चाहते थे लेकिन हम लोने गलत रास्ता चुना बोलते हैं पौयरो की किया तुम इस हद तक नफरत करती थी अपनी फ्रेंड़ से तो वो कहती है कि नहीं मैं नफरत नहीं करती थी लेकिन साइमन के प्रेम में मैंने ये सब कर दिया इधर उस हार का राज भी खुलता है वो हार जो नकली हार था और असली हार दरसल कहां चला गया था पॉयरों को ये मालूम पड़ता है कि मिस ऐलर्टर नाम की एक लेडी है जो ये काम करती है वा किसी से भी अगर हार बोरो करती है और फिर उसकी हू बहू कॉपी बना के असली हार उस वापस कर देती है और थोड़े दिन बाद वो हार चोरी हो जाता है मिस वो उस हार को एक्सचेंज कर देती है तो जब स्टार्टिंग में कहानी के हम लोग ने देखा था कि लिनेट के पास उसकी एक सहेली आई थी और उसका बेश कीमती हार एक दिन के लिए मांग के ले गई थी दर असल वा मिस अलर्टन ही थी लेकिन वो इस शिप पर तो आई नहीं थी फिर उसने ये हार की अदला बदली कैसे की दर असल टेम एलर्टन उसका मीस कजन है और टेम इसी लिए इस शिप पे हाला कि वो इतना गरीब था लेकिन वो इसी काम करने के लिए शिप पे आया था जब उसे मालूम पड़ा था कि लिनिट रिजवे भी इस शिप पे ट्रैवल कर रही है नखली हार उसकी कजन उसे पहले ही कोरियर कर दिया था वह नखली हार लेके शिप पे आया था और फिर जब इसका कतल हुआ था लिनिट का जिस रात उसके पहले वो सो चुकी थी जब रूम में अकेली थी तब उसने ये हार बदल दिया था उसने वह जो असली हार था वो अपने पास रख लिया और नकली हार उठा कर मिस वैन के पास रख दिया था चुपा के जो मिस बोव और चानी उनकी नर्स को बाद में मिलता है और वो मिस्टर पायरो को वो हार लटाती है तो मिस्टर पाइरो कहते हैं कि तुमने असली हाउर वो कहाँ छुपा के रखा है टेमलरटन से पूचते है तब टेमलरटन कहता है कि जो जूमर लगी हुई यह से कमरे में उसके उपर इ Capram लगे हैं उसके Valent हाउर चुपा के रखा है शिप से तीन लाशे भी उतरती है जब ये लोग जा रहते गिरिफतारी हो चुकी थी तब ही अचानक से जैकलिन अपने मोजो के अंदर छुपी हुए छोटी से पिस्टिल निकालती है और सामन डॉल को शूट कर देती है जब तक पोलुज उसके पास आती तब तक जैकी अपने आप को भी शूट कर लेती है मिस्टर पायरो कहते है कि मुझे मालूम था कि जैकी के पास एक गन और है मुझे हमेशा से पता था कि इसके पास दो गन है लेकिन मैंने इसी लिए उस गन को नहीं निकाला था क्योंकि ये मौत उस सजा से बहतर थी जो ये दोनों जेल में रहके काटते और इसी के साथ ये दिलचफस कहानी यहीं पे खत्म होती है कहानी आपको कैसे लगी कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना न भूले और जुड़े रहें मेरे चैनल से सुनते रहें दिलचफस कहानिया ठैंक्स फॉर लिस्निंग बाई फो नाउ